आजी तेरे खेत मेरी माई गडेरी खिंडोले जारे कनाई या जोलते सके है रुखमान जो तेर ही आजी तेरे खेत मेरी माई गडेरी खिंडोले जारे कनाई या जोलते सके है रुखमान जो तेर ही या जोलते सके है रुखमान जो तेरे खेत मेरी माई येरी सिवजी के करमंडल के माई विश्णुजी का लाग्या पेरी पवन पवितर अमरत बनके परवत उपर गई हैरी पागी रतन तपर रख्या खोद कहलाया ताने खेरी साथ हजार सगड के पेटे जो मुक्ती का पागे धाम ऑयो त्याके धोरे हाते गंगाजी थराया हनाम वो तमाविश्णुजीतिनों पुझा करते सुबैशामे तेरी सब रहते तेरे हैं एक मेरी किसी हो रही जैजैकार एक नहीं या जो ओल तेरे सके रुख मर जो नरही रही कर लो ओल देरे किसी हो प्रच बड़्या ज़िधकार प्रच रहीं और एक बात भी है कि एक बार एक पंडी मैं सब्सक्राइब जन्वर्थी में बश्राइन ! वो जूदियां बनाया करते तरविदास जी करन लगे कि चलो भाई गंगा जी नाने चलते हैं संद साब के भाई मेरा मोका नहीं है जाने का मैं दो दिन में पाध रुपे कमाता हूं वही घर में लग जाते हैं रोजना का काम है में तो डूटीया ही होई है और एक काम कर लेना तुम सवारुप्या ले दो और गंगा महिया के हाथ में दे देना अब पंडी जी ये द्रिश्टान दोते हैं मैं कोई बुरा ना मानने कोई मुकदमे वाड़ी बात नहीं है शिक्षागी बात होती है पंडी जी जमना गंगा जी पर चले गए वहां नहें धोये अपना पूजा पाट किया उसके बाद आवाज जी गंगा मैया ये सवारुप्या रविधास जी कहें ले लो ये को थोड़ी कम कर लो मैया ने हाथ निकाल दिया सवारुप्या ले लिया दूसरा हाथ निकाल दिया, सुन्ने का कंगन दे दिया, बहुत बढ़िया हीरे जडिते, अब पंडी जी तो उसे लेके, खुश होगे घर चले आए सिद्धे, संत जी को कुछ ना बताया, घर आए, पंडी तायन को दे दिया, कंगन कहने लेगी जी, कंगन तो हम क्या करेंगे पंडी जी राजा के पास और राणी को कंगन दिखाऊँगा मद यू पाार दूआ, आज बड़ी खुस होगी, अब जब गठें लेके, राजा सा गये, राणी के पास तो रानी केणे एलन की आप कहने लेगी, आप कहीं जी कहीं से मया ही, जिन जी कहीं से लेा पंडिजी दूसरा और चीए जोड़ा इसका कर नहीं आए तो तरह जन बच्छा को लूमें पिलवा देंगे पंडिजी बड़ा रस्ता हो यह तो कहा के संथ के पास गए आया पंडिजा इंदुड़ा कला मरवा दिया में तो कैसे चले जो संथ के पास कुछ ना उस रास्ता व केला बाए साकर तू सवारुपे की जिरूरत निया जो कठोती है जिसमें चमडा भी होता हूं ना इसमें से निकाले उसमें से निकलाई बोली गंगा मही आकी तो तब से कावत पड़गी के मन चंगा तो कठोती में गंगा तो जब अगर विचार शुत है तो फिर तो कोई बात नहीं आये दूसरी बात के दुवारा कैसे कैसे गंगा मही नहीं क्या किया येरी अस्थ बसू पैदा किये रिसियों का युतारा स्राप शान्तनू के प्याही गई वस्मों का बणाया बाप शील गंगे छोड कने सुरग मैं गई थी आपे खेरी तीन चरण पाछे रेगे एक चरण दरके आई नो सैमील इस प्रतवी पे अमरत रस बढ़के छाई हेरे के रिजू अथर सोम वे दोने बढ़ाई गाई हेरे के रिजू अथर सोम वे दोने बढ़ाई गाई शीवजी चले थे जने तमेरी कसी है परसी मोँचाण दार कनाई जाजो उलते सके एरोक माने जो नरहीरी हेरी कउ मुखी बदरी नात लच्मन जुला छुटी नहेरे हारी द्वार रिशी केस्ट हारी द्वार रिशी केस्ट अमरत कैसी फुटी लहरे गड़ मुक्तेस्वर निलाबाद गया जो पवेतर शहरे हेरे कलकतेते सिदी होनी आवडा डखाई शान समंदर में चाके मिलगी सागर का गटाया माने जूरिये जीन अमरत पिके अमोजल का गरा बखाने तेरी एक दिन गई थी सने तो मेरी लड़े और जुमे क्रेसन मुरार तनाई या जो ओलते सके रुकमल जो डरही हुआ है क्टा अबाद प्सक्तव हुआ है प्सक्त बादेन साथ एक प्रसना आता हरियाना पुलिस के अंदरी थाओं के लखमिचन जी के गुरु जी का नाम बताओ बच्चे ना बता पाएं क्योंकि नोजवान भी अपनी संस्कृति को थोड़ा भूलते जा रहे हैं जो नया रिवाज है उसको अपना रहे हैं जो पस्चिमी रिवाज है मैं तो यह प्रार्थ न करूँगा नोजवान साथियों से कि बच शुन्या करें तो सब की लेकिन करनी अपने मन की अपने संस्कारों की चीए अपने देश जैसे उचे विचार कहीं नहीं है तो वो उत्तरी नहीं नहीं पाए और उसमें लखमिचंजी के गुरुजी भी उनके गुरुजी भी और उनके चेल्ले भी सभी का राज खोल दिया गया आखरी बात के द्वारा किस तरह से बताया बला श्रिम वासीनाथ तेरे अंदर जान के मिले थे आप मान सिंग भी तेरे अंदर जान के मिले थे आप ओ लखमी चंद भी तेरे अंदर आण के मिले थे आप तेरे वोही मुख्ती पाग्याँ गंगे तेरे अंदर नाणे आडा पान ची में रहन लाग द्या मामुली साक़्याँ श्रिमांगे राम यक देन गंगे तेरे पीची आड़े आड़ा तेरी आहाडे मिलेगा तेरे रे तुम्हेरी यो तजे कैने सद सारे कनई याजो ओलते सके रुक मन जोले तेरी गंगा जी तेरे खेत मेरी माई गड़े दी नोले चारे कनई याजो ओलते सके रुक मन जोले तेरी